बल तथा गती के नियम भाग एक इस वीडियो में हम बल यानि फोर्स के बारे में जानेंगे और संतुलिद बल यानि बैलंच फोर्स और असंतुलिद बल यानि अनबैलंच फोर्स को भी समझेंगे कई सदियों से लोग गती के सिध्धान्द को पुरी तरह समझने में असमर्थ थे उन्हें लगता था कि किसी वस्तु की विराम अवस्था ही उसकी स्वभाविक अवस्था है मगर गैलिलियो गैलिलियो और आईजेक न्यूटन जैसे वग्यानिकों ने इस सिध्धान को खारिच किया और गती को समझने का बिलकुल नया तरीका निकाला हमने देखा है कि किसी स्थिर वस्तु में गती उत्पन करने के लिए या किसी गतीशिल वस्तु को रोकने के लिए हमें प्रयास करना पड़ता है एक वस्तू पर लगने वाला ये प्रयास जो इसकी गती की अवस्ता या विराम अवस्ता को बदल देता है बल का एक उधारन है बल वेक का परिमान और गती की दिशा को बदल सकता है ये एक वस्तू का आकार या आकरिती भी बदल सकता है अब हम संतुलित और असंतुलित बल के सिध्धान्त को समझने की कोशिश करते हैं इसे समझने के लिए एक आसान सा प्रयोग करते हैं लकड़ी का एक टुकड़ा लो और इसे समतल शैतीज मेज पर रखो इसके विपरित सतोहों पर एक-एक धागा जोड़ो अब अगर हम इसके धागे को खीच कर इस पर बल लगाते हैं तो तुम्हें क्या लगता है? क्या होगा? अगर हम इसके बाएं धागे को खीच कर इस पर बल लगाते हैं तो पूरा लकड़ी का टुकड़ा बाई और चलने लगता है इसी प्रकार अगर हम दाई और वाले धागे को खीच कर बल लगाते हैं तो पूरा लकडी का टुकड़ा दाई और चलने लगता है लेकिन तुम्हें क्या लगता है? अगर हम दोनों धागों को एक साथ समान बल लगा कर खीचें तो क्या होगा? बिलकुल ठीक, लकडी का टुकड़ा किसी ओर नहीं जाएगा अगर इसे एक ही समय पर समान बल लगा कर विप्रित दिशाओं में खीचा जाए परिनामी बल शुन्य हो जाता है और इसलिए ये टुकड़ा नहीं खिसकता ऐसे बल को हम संतुलिद बल कहते हैं यहाँ विराम अवस्ता में कोई परिवर्तन नहीं दिखाई देता अब क्या होगा अगर हम दोनों धागों को असमान बल से खीचें क्या टुकड़ा अभी स्थिर रहेगा? इस अवस्ता में टुकड़ा अधिक बल लगने वाली दिशा में खिसकने लगेगा अगर टुकड़ा बाएं धागे की अपेक्षा दाएं धागे से अधिक बल से खीचा जाए तो दाएं धागे से लगने वाला अतिरिक बल टुकड़े को दाईं और खिसकाने लगेगा इसी प्रकार टुकड़ा बाई और खिसकेगा अगर दाई और की अपेक्षा बाई और के धागे में खीचने वाला बल अधिक हो ऐसे बल को असंतुलित बल कहा जाता है यहां जैसा की बल संतुलित नहीं है तो टुकड़ा खिसकने लगता है अगर हम कार को कम बल से धक्का दे तो कार नहीं चलेगी ऐसा हमारे धक्के के विपरित दिशा में लगने वाले घर्षन के कारण होता है जैसे ही कार के पहिये खुरदरी सत्थ के संपर्क में आते हैं तो घर्षन उत्पन होता है यहां घर्षन बल धक्के से लगने वाले बल को संतुलित करता है और इसलिए कार नहीं चलती कार को चलाने के लिए हमें घर्षन बल से अधिक बल लगाने की ज़रूरत होती है इसका मतलब कार को चलाने के लिए हमें असंतुलित बल की ज़रूरत होती है मगर कुछ लोग गलत समस्ते हैं कि असंतुलित बल का नियमित रूप से लगना किसी वस्तु को गतीशिल बनाये रखता है सच ये है कोई वस्तु अपनी विराम अवस्था या गती की अवस्था को नियमित रखती है अगर इस पर लगने वाले सभी बल संतुलित हो और परिणामी भारी बल शुन्य हो जिसका मतलब है कि विराम अवस्था या गती की अवस्था में परिवर्तन तभी दिखाई देता है जब एक असंतुलित बल लग रहा हो असंतुलित बल के लगने के कारण ही एक स्थिर वस्तु चलना शुरू करती है और एक गतिशिल वस्तु रुखने लगती है एक असंतुलित बल एक वस्तु की गति की दिशा ये चाल को बदल सकता है तो इस वीडियो में हमने बल यानी फोर्स के बारे में जाना और संतुलित बल यानी balanced force और असंतुलित बल यानी unbalanced force को भी समझा अगले वीडियो में हम गती के प्रथम सिध्धान्त के बारे में जानेंगे